नमस्कार, Bihar ki Awaz में आपका स्वागत है।
आज जो हमारे
हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ।
के सदस्यगण हमारे ऊपर अविश्वास लगाए थे।
बड़ी खबर आ रही है उजियारपुर से, जहां उजियारपुर प्रखंड के प्रखंड प्रमुख श्री लाल बाबू साह के खिलाफ लालो देवी, राम दुलार चौरसिया एवं अन्य 16 सदस्यों के द्वारा लगाए गए अविश्वास प्रस्ताव बुधवार को किसी भी सदस्य के सदन में उपस्थित न होने के कारण खारिज हो गया।
सारे गण हमारे एक साथ बधाई देना चाहता
उजियारपुर प्रखंड के पंचायत समिति भवन के सभागार में प्रखंड विकास पदाधिकारी सह कार्यपालक पदाधिकारी श्री विजय कुमार ठाकुर, पंचायती राज पदाधिकारी श्री सुरेश पासवान अविश्वास प्रस्ताव लगाने वाले पंचायत समिति सदस्यों का इंतजार करते रहे, लेकिन एक भी सदस्य सदन में उपस्थित नहीं हुआ, जिसके कारण अंत में प्रखंड विकास पदाधिकारी सह कार्यपालक पदाधिकारी उजियारपुर ने प्रखंड उप प्रमुख लाल बाबू साह पर लाए गए अविश्वास प्रस्ताव को सदस्यों के सदन में अनुपस्थिति के कारण खारिज कर दिया।
देवी एवं अन्य सोलह लोगों के द्वारा उप प्रमुख पर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। आज उसकी तिथि तय थी। पंचायत समिति संघ के अध्यक्ष राम बाबू राय, राष्ट्रीय जनता दल के प्रखंड अध्यक्ष तथा पंचायत समिति प्रमोद राय, पंचायत समिति संघ के कोषाध्यक्ष संजय कुमार दास, लक्ष्मण ठाकुर, दिनेश राम,
लाल बाबू साह के प्रखंड उप प्रमुख के पद पर पुनः काबिज होने पर खुशी जताते हुए चांद चौर करिहारा पंचायत के मुखिया श्री मनोरंजन गिरी ने बताया कि आज उप प्रमुख के पद पर लाल बाबू साह जी की जीत के रूप में सच्चाई की जीत हुई है।
मोहम्मद अनवर जी, इस तमाम जो पंचायत समिति के सदस्यगण हैं, इन लोगों के जीतोड़ मेहनत से उप प्रमुख पर लाया गया अविश्वास प्रस्ताव किसी भी सदस्य को उपस्थित नहीं होने से सदन में खारिज हुआ।
चैता दक्षिणी पंचायत के पूर्व मुखिया श्री कमलाकांत राय ने कहा कि लाल बाबू साह की जीत गरीबों की जीत है।
इस अवसर पर हम सभी लोग इकट्ठा हुए हैं और इकट्ठे जितने लोग यहाँ मौजूद हैं, राष्ट्रीय जनता दल के वरीय नेता रामेश्वर शाह जी हैं, राष्ट्रीय जनता दल के वरीय नेता प्रभु नारायण राय जी हैं, गुड्डू यादव जी हैं, भोला महतो जी हैं, SUDHIR KUMAR राय जी हैं, गणेश
आज लाल बाबू साह के पुनः उप प्रमुख के पद पर बने रहने से यह साबित हो गया कि सच्चाई में अभी भी ताकत है। कुछ सामंती सोच के व्यक्ति हैं जो प्रखंड को अपनी अंगुली पर नचाना चाहते हैं, जो अब कतई संभव नहीं है। श्री राय ने लाल बाबू साह के जीत को मिथिलांचल के सबसे बड़े पर्व मकर संक्रांति के सगुन के रूप में परिभाषित किया है।
गणेश राय हैं, उमाकांत पासवान जी हैं, भूरन साहनी जी, सभी लोग, हरिंदर साहनी जी हैं, दिनेश राम जी हैं, गोपाल शाह जी हैं, सभी लोग इस बात से खुशी इजहार कर रहे हैं कि मकर संक्रांति जो मिथिला का सबसे बड़ा पर्व है, इसको लोग शगुन के रूप में दही चूड़ा के माध्यम से शुरुआत करते हैं, जो आज आने वाला दिन शुभ और मंगलमय होगा।
उन्होंने कहा कि मिथिला के लोग किसी भी शुभ काम की शुरुआत करने से पहले दही खिलाते हैं और यह प्रथा आज भी शुभ साबित हुई है। मौके पर पंचायत समिति संघ के अध्यक्ष रामबाबू राय, प्रमोद राय, संजय कुमार दास, लक्ष्मण ठाकुर, मोहम्मद अनवर, रामेश्वर शाह, प्रभु नारायण राय, गुड्डू यादव, भोला महतो, संजीत कुमार राय, उमाकांत पासवान, हरिंदर साहनी, गोपाल शाह, गणेश राय, दिनेश राम सहित सैकड़ों गणमान्य लोग तथा समर्थक मौजूद थे।
मकर संक्रांति के ठीक एक दिन बाद लगाया गया यह अविश्वास अविश्वास प्रस्ताव खारिज खारिज होना इस बात का द्योतक है।
अभी की प्रमुख खबरें समाप्त होती है। ज्यादा जानकारी के लिए आप हमें YouTube channel, Facebook, Twitter, Instagram तथा हमारी वेबसाइट www.biharkiawazonline.wordpress.com पर भी सर्च कर सकते हैं।
पंचायती राज की व्यवस्था में पंचायत समिति उजियारपुर में सिर्फ पंचायत समिति के पंचायती राज के निर्वाचित जनप्रतिनिधियों का ही राय मशविरा और हुकूमत चलेगा।
तब तक बने रहिए Bihar ki Awaz के साथ। नमस्कार।
तथा कथित जो बिचौलिया है, जो अपने दिमागी इस्तेमाल के माध्यम से चाहते हैं, जो पंचायत समिति या पंचायती राज के निर्वाचित जनप्रतिनिधियों को बरगला करके हम गुंडागर्दी और लूट खसोट का माहौल कायम करेंगे, नया हिवक कायम करेंगे, ऐसा संभव नहीं है।
दलालों का नहीं चलेगा।
ऐसा है सभी लोग आज दिखा दिए हैं और हम भगवान से भी प्रार्थना करते हैं ये एकजुटता बनी रहे। पंचायती राज का निर्वाचन जिस उद्देश्य से, पंचायती राज की कल्पना जिस उद्देश्य से महात्मा गांधी ने किया था, जो ग्राम स्वराज होगा, इस तरह से अगर सभी पंचायत के माननीय जनप्रतिनिधि इकट्ठा और एकजुट रहे तो निश्चित रूप से उजियारपुर में ग्राम स्वराज कायम होगा और बिचौलियों का मुंह काला होगा, निर्वाचित प्रतिनिधियों का बोलबाला होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। कमल।